देश की राजानी दिल्ली में यूबक की चाकों से गोद कर हप्तिया कर दी गई पड़ोस में रहने वाले यूबक ने दिया हप्तिया की बारदात को अंजा बाहरी दिल्ली के मंगलपुरी की घटना घर के पाद जागरण में सामिल होने गया था मरतर आपसी रंजिस के चलते दिया घट्या की बारदात को अंजा सरकारई इस्पतालों में चल रही हर्ताल के चलते नहीं मिल सका यूबक को इला जिसके बाद घायल यूबक ने दूसरे अस्पताल ले जाते हुए दम तोड़ दिया आरोपी यूबक फरार पुलिस मामला दर्ज के जाच में जुट गई है एक और जहां मृतक अर्जुन के परिवार का रोरो कर बुरा हल है वही परिजन मृतक की हत्या के पीछे कुछ अन्य लोगों के भी सामिल होने की बात कह रहे है वही मृतक के परिजन इसे सुनियोजित हत्या की साजिस बता रहे है साथ ही पुलिस की कारवाई पर भी उंगली उठा रहे है उधर घटना इस तलपा पहुंची पुलिस ने सब को पोस्ट माडम के लिए तो भेज दिया है लेकिन अगर उस समय अस्पताल में हरताल ना होती और अगर मृत्तक को समय पर इलाज मिल जाता तो साइद उसकी जान बज सकती थी वही परिवार की माने तो कल देर रात अर्जुन अपने घर के पास मैं ही हो रहे जागरन में सामिल होने गया था जहां पर पड़ोस में ही रहने वाले साहिल नाम के यूवक से अर्जुन की किसी बात पर कहा सुनी हो गई और बताया जा रहा है कि पहले भी एक दो बार दोनों का जगड़ा हो चुका है जिसके बाद हत्या के आरोपी साहिल लाम के यूबक ने पहले तुम्रत की आखों में लाल मिर्च का पाउडर डाला और फिर उसके बाद उस पर किसी नुकीली अत्यार से तावर तोड करीब एक दरजन बार कर दिये जिसके बाद किसी ने मिर्टक के भाई को शूचना दी और तब परिवार घटना इस तलपर पहुंचा जहां से यूबक को घायल अवस्ता में मंगुल पूरी सित संजे गांदी अस्पताल ले जाया गया जिसने मारा है क्या आपको बता है क्या एक आदमी था और भी लोग जी मेरे को नहीं पता है एक आदमी था दो चार योंग में जब यह इतने सारे चाकु मार रख तो क्या कोई पहले से को दुश्मनी थी रंजिश थी को लडाई जगड़ा था क्या मानते है कोई लडाई ज दिल्ली से टीवी हंडेट के लिए संधी प्राना की रिपोर्ट